का जो हमारा टॉपिक है, शिक्षकों में छात्रों के प्रति अभिवृत्ति। आज के टॉपिक में हम समझेंगे अभिवृत्ति का अर्थ, परिभाषा और अभिवृत्ति के प्रकार और उनकी विशेषताएं। तो सबसे पहले समझते हैं अभिवृत्ति का अर्थ। अभिवृत्ति का अर्थ क्या-क्या है, अभिवृत्ति को हम किस तरीके से जान पाते हैं, वो इसकी अर्थ में छुपा हुआ है। तो देखते हैं, अभिवृत्ति व्यक्तित्व का वह गुण है जो व्यक्ति की पसंद या नापसंद को दर्शाता है। अभिवृत्ति को आंग्ल भाषा यानी कि अंग्रेजी भाषा में Attitude कहते हैं। Attitude शब्द लैटिन भाषा के शब्द एप्टस शब्द से बना है। इसका अर्थ है योग्यता या सुविधा। अभिवृत्ति का संबंध अनुकूल या प्रतिकूल प्रभाव से है। यह एक मानसिक दशा है जो सामाजिक व्यवहार की अभिवृत्ति करने में विशेष भूमिका प्रस्तुत करती है। अभिवृत्ति को ही कभी-कभी मनोवृत्ति के नाम से प्रयोग किया जाता है। ये दोनों ही शब्द एक ही भावनात्मक गुण को प्रदर्शित करते हैं। अभिवृत्ति व्यक्ति के मनोभावों यानी कि फीलिंग्स अथवा विश्वासों बिलीफ को इंगित करती है। ये बताती है कि व्यक्ति क्या महसूस करता है अथवा उसके पूर्व विश्वास क्या हैं। तो यहाँ पर हमने देखा कि हम आम बोलचाल की भाषा में हम बार-बार व्यवहारिकता में सुनते हैं कि फला व्यक्ति का Attitude ऐसा है। तो यहाँ पर Attitude यानी अभिवृत्ति के बारे में ही बात हो रही है। और यह व्यक्ति का वह गुण होता है जिससे वह पसंद या नापसंद, अपनी पसंद या नापसंदगी को दर्शाता है। और जो यह Attitude शब्द है यह लैटिन भाषा के एप्टस शब्द से बना है। तो ये मोटा-मोटा इसकी परिभाषा है। यह अनुकूल और प्रतिकूल प्रभाव को भी प्रदर्शित करता है। हम देखते हैं कि हम आम बोलचाल की भाषा में कहते हैं कि मेरे दोस्त, दोस्त का Attitude मेरे लिए ऐसा है, यानी कि हो सकता है कि वो आपसे बहुत ही अच्छे ढंग से व्यवहार करता हो, या हो सकता है कि वो आपको बहुत ही आ, बिल्कुल आपसे आपको पसंद न करता हो, तो ये उसका Attitude कहलाता है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि आपकी जो पसंद है नापसंद है यही आपका Attitude कहलाता है। शैक्षिक ढंग से यानी कि Pedagogy के ढंग से अगर हम समझते हैं तो यहाँ पर शिक्षक के Attitude से संबंध इस चीज़ का हम देखते हैं कि क्या Attitude होना चाहिए शिक्षक का, यानी अपने विद्यार्थी के प्रति उसका Attitude कैसा होना चाहिए। अगर वो पॉजिटिव होता है या नेगेटिव होता है तो उसका असर विद्यार्थी के अधिगम यानी कि लर्निंग पर पड़ेगा। तो अब देखते हैं आगे।
अभिवृत्ति की परिभाषा, बहुत सारे जो मनोवैज्ञानिक हैं उन्होंने अभिवृत्ति शब्द को बहुत ही अलग-अलग ढंग से परिभाषित किया है। तो उसमें जो हम मुख्य परिभाषाएं ले रहे हैं उनमें है वुडवर्थ के अनुसार, यानी कि जो रॉबर्ट एस वुडवर्थ है जिनका जन्म 17 अक्टूबर अठारह सौ उनसत्तर को हुआ था और इनका निधन जुलाई 4 उन्नीस सौ बासठ को हुआ था। तो वुडवर्थ के अनुसार अभिवृत्तियाँ मत, रुचि या उद्देश्य की थोड़ी बहुत स्थायी प्रवृत्तियाँ हैं जिनमें किसी प्रकार के पूर्व ज्ञान की प्रत्याशा और उचित प्रक्रिया की तत्परता निहित है। यहाँ पर वुडवर्थ महोदय कह रहे हैं कि अभिवृत्तियाँ हमारे मत, यानी कि जो हमारे ओपिनियंस होते हैं या हमारी जो रुचियां हैं, इंटरेस्ट हैं या उद्देश्य की थोड़ी बहुत स्थायी प्रवृत्तियां हैं जिनमें किसी प्रकार के पूर्व ज्ञान की प्रत्याशा और उचित प्रक्रिया की तत्परता निहित होती है। यानी कि हमारा जो Attitude है वो निर्भर करता है कि हमारे साथ में हमारे पूर्व ज्ञान किस तरीके से जुड़े हुए हैं। कभी-कभी क्या होता है कि अगर हम इसको आम शब्दों में कहें, आपका किसी व्यक्ति के प्रति पॉजिटिव Attitude और नेगेटिव Attitude तभी बनता है जब आपका उसके साथ में पूर्व जो अनुभव है वो अगर अच्छे होते हैं तो आपके उसके साथ Attitude अच्छा बनेगा, और अगर वो विपरीत हैं यानी कि गलत हैं तो नेगेटिव Attitude डेवलप हो जाता है। यही विद्यार्थियों के साथ भी होता है कि किसी शिक्षक को कोई विद्यार्थी बहुत ही अच्छा लगता है और किसी विद्यार्थी को देखते ही शिक्षक को बिल्कुल ऐसा मन करता है कि ये डफर है या ये लूज़र है। तो ये सारे हमारे Attitude होते हैं जो कि पूर्व ज्ञान की प्रत्याशा या उचित प्रक्रिया की तत्परता से ही बनाए जाते हैं। नेक्स्ट देखते हैं हम फ्रीमैन के शब्दों में अगर अभिवृत्ति की परिभाषा को देखें तो अभिवृत्ति किन्हीं परिस्थितियों, व्यक्तियों या वस्तुओं के प्रति संगत ढंग से प्रतिक्रिया करने की स्वाभाविक तत्परता है जिसे सीख लिया गया है तथा जो व्यक्ति विशेष के द्वारा प्रतिक्रिया करने का विशिष्ट ढंग बन गया है। यहाँ पर फ्रीमैन जो हैं वो कह रहे हैं कि अभिवृत्ति परिस्थितियों या व्यक्तियों या वस्तुओं के प्रति संगत ढंग से प्रतिक्रिया करने की स्वाभाविक तत्परता है। यानी जैसा हम अभी वुडवर्थ महोदय की परिभाषा से अगर इसको जोड़ें तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि परिस्थितियाँ और व्यक्तियों या वस्तुओं के प्रति संगत ढंग से प्रतिक्रिया करने की स्वाभाविक तत्परता, यानी कि परिस्थितियाँ कैसी होंगी, पॉजिटिव होंगी तो पॉजिटिव Attitude बनेगा, नेगेटिव परिस्थितियाँ होंगी यानी कि नेगेटिव सर्कमस्टांसेस होंगे तो आपका Attitude भी नेगेटिव बनेगा। तो ये निर्भर करता है आपके उन परिस्थितियों के ऊपर, यानी कि जहां पर हम कह रहे थे कि वो पूर्व ज्ञान या वो पूर्वाग्रह, उसी से आपका Attitude पॉजिटिव और नेगेटिव बनता है।
अब देखते हैं अभिवृत्ति के प्रकार। तो अभिवृत्ति के कौन-कौन से प्रकार हैं, तो उसमें देखते हैं। सबसे पहला जो प्रकार है वह है विशिष्ट अभिवृत्ति। तो विशिष्ट अभिवृत्ति जो है, जो अभिवृत्ति किसी व्यक्ति, वस्तु, घटना, विचार तथा संस्था विशेष के प्रति व्यक्त की जाती है, विशिष्ट अभिवृत्ति कहलाती है। जैसे एक छात्र में अपने शिक्षक के प्रति जो सम्मान व श्रद्धा का भाव पाया जाता है वह उसकी विशिष्ट अभिवृत्ति कहलाती है। विशिष्ट अभिवृत्ति यानी कि स्पेसिफिक Attitude जो है वह है जो अभिवृत्ति किसी व्यक्ति, वस्तु, घटना, विचार तथा संस्था के विशेष के प्रति व्यक्त की जाती है। अब आपका कोई ऐसा विशिष्ट व्यक्ति है या कोई विशिष्ट वस्तु है या कोई आपके जीवन में ऐसी कोई घटना होती है या ऐसा कोई विचार है या कोई ऐसा इंस्टीट्यूट है जिसके प्रति आप अच्छा ही सोचते हैं हमेशा, तो ये एक स्पेशल अभिवृत्ति बन जाती है, आपकी विशिष्ट अभिवृत्ति बन जाती है। और जैसे कि एक छात्र अपने शिक्षक के प्रति जो सम्मान रखता है या अपने माता-पिता के प्रति जो बालक या बालिका जो सम्मान रखते हैं, वो एक विशिष्ट अभिवृत्ति है और आगे चल के यही विशिष्ट अभिवृत्ति कहलाती है। दूसरा प्रकार देखते हैं अभिवृत्ति का, Attitude का जो सेकंड टाइप्स है वह है सामान्य अभिवृत्ति यानी कि जनरल Attitude. जो अभिवृत्ति व्यक्ति, वस्तु, घटना, विचार आदि के बारे में सामान्य या सामूहिक रूप से व्यक्त की जाती है वह सामान्य अभिवृत्ति कहलाती है। जैसे घड़ियों के विषय में अभिवृत्ति, राजनीतिक दलों के बारे में दृष्टिकोण या रेल दुर्घटनाओं के प्रति अभिवृत्ति आदि। अब ये सामान्य जो अभिवृत्ति जनरल Attitude है, जिसे हम आम बोलचाल की भाषा में कह सकते हैं कि हमारा ये भाई आउटलुक है इसके प्रति। अब इसमें क्या आ जाता है कि देखिए यहाँ पर भी व्यक्ति, वस्तु, घटना और विचार के बारे में सामान्य या सामूहिक रूप से व्यक्त की जाने वाली वह सामान्य अभिवृत्ति होती है। जैसे हम कहते हैं कि अगर आप घड़ियाँ लेने जाते हैं किसी दुकान में, आप मोबाइल फ़ोन लेने जाते हैं, तो आपके प्रति एक उस वस्तु के प्रति आप एक सामान्य अभिवृत्ति होगी। आप उसके प्रति जो भी विचार रखते हैं वही दूसरा व्यक्ति भी विचार रखता होगा। जैसे राजनीतिक दलों के बारे में दृष्टिकोण है, तो राजनीतिक दलों के बारे में दृष्टिकोण लगभग लगभग सबका फिफ्टी परसेंट लोगों का एक जैसा हो सकता है। कोई इस दल को, ए दल को अच्छा बोलता है, कोई बी दल को अच्छा बोलता है, तो एक सामान्य दृष्टिकोण होता है। या रेल दुर्घटनाओं के प्रति अभिवृत्ति, रेल दुर्घटनाओं के प्रति भी अभिवृत्ति आपकी कैसे निर्धारित होती है कि आप जनरलाइज बोल देते हैं सबके सब, अरे ये किसी कारण के कारणवश हुआ होगा या इसका कोई कारण होगा, या आप ये बता देते हैं कि भाई कोई टेक्निकल फॉल्ट होगा जिसके कारण ये रेल दुर्घटनाएँ हो रही हैं, तो ये जनरल Attitude कहलाता है। तो ये हो गया हमारा दूसरा अभिवृत्ति का प्रकार। अभिवृत्ति का जो तीसरा प्रकार है वह है नकारात्मक अभिवृत्ति यानी कि नेगेटिव Attitude.
जब हमारा दृष्टिकोण किसी वस्तु, घटना या विचार के प्रति सुखद नहीं होता या हम उसे पसंद नहीं करते या उसके प्रति उत्तेजनात्मक प्रतिक्रिया करते हैं तो वह नकारात्मक अभिवृत्ति कहलाती है। इस प्रकार जब हम किसी राजनीतिक पार्टी, प्रक्रिया, जाति, स्थान या व्यक्ति से घृणा करते हैं, उनसे निराश होते हैं, उनमें अविश्वास रखते हैं तथा अपने को दूर रखने का प्रयास करते हैं, वह नकारात्मक अभिवृत्ति कहलाती है। तो आप जो यहाँ पर हेडिंग से समझ गए होंगे कि नकारात्मक अभिवृत्ति, जब हमारा दृष्टिकोण किसी वस्तु, घटना या विचार के प्रति सुखद नहीं होता या हम उसे पसंद नहीं करते या उसके प्रति उत्तेजनात्मक प्रतिक्रिया करते हैं तो वह नकारात्मक अभिवृत्ति कहलाती है। यानी कि जिस जब भी हम कोई ऐसी घटना घटती है या कोई ऐसी वस्तु है जिसके प्रति हम अच्छा नहीं सोचते, हमेशा हम उसके प्रति नेगेटिव रहते हैं और उसे हम पसंद भी नहीं करते, और एकदम से जब उसके बारे में बात होती है तो उत्तेजनात्मक प्रतिक्रिया देते हैं हम तत्काल, तो नकारात्मक अभिवृत्ति कहलाती है। जैसे आपको कोई राजनीतिक पार्टी बिल्कुल पसंद नहीं हो, जैसी उस पार्टी के बारे में बातचीत हो रही है आप तुरंत वहाँ पे प्रतिक्रिया देते हैं कि फला पार्टी तो बिल्कुल ख़त्म पार्टी है या बहुत घोटाले वाली पार्टी है या इसमें लोकतांत्रिक जो भी नियम प्रक्रिया उसका पालन नहीं किया जाता है, या किसी जाति विशेष के प्रति आप बिल्कुल नेगेटिव सोच रखते हैं, या किसी स्थान के प्रति बिल्कुल नेगेटिव सोच रखते हैं, स्थान यहाँ पे देश भी हो सकता है, या आप किसी दुश्मन देश के प्रति एक ऐसी सोच रखते हैं, या किसी व्यक्ति से घृणा करते हैं या उनसे निराश हो जाते हैं, तो आपकी जो उनके प्रति Attitude होगा वो हमेशा नकारात्मक होगा। आप उनको अप, अपने से दूर रखने का प्रयास करेंगे या आप उनसे दूर भागने का प्रयास करते हैं, तो इसे नकारात्मक अभिवृत्ति कहते हैं। तो यहाँ पर कई बार शिक्षकों के साथ भी ऐसा ही होता है कि जब कोई किसी छात्र के प्रति उनकी नकारात्मक Attitude अगर उनमें डेवलप हो रहा है तो वो उस छात्र को पसंद भी नहीं करते। अगर वो छात्र उनसे किसी चीज़ के बारे में पूछता है या कोई प्रश्न पूछ रहा है तो वो उसको झिड़क देते हैं, हमेशा उसको एंटरटेन नहीं करते। वे अन्य अपने फेवरेट जो स्टूडेंट है उन्हीं के आ, साथ रहना पसंद करते हैं या हमेशा क्लास में उन्हीं लोगों की तारीफ़ करना पसंद करते हैं, और बार-बार जब कभी ऐसा गलत एग्जाम्पल देना होता है तो उन्हीं बच्चों का नाम लेते हैं जिनका नकारात्मक अभिवृत्ति उनके बनी हुई होती है। तो ऐसा शिक्षकों के साथ भी होता है, ऐसा ही विद्यार्थियों के साथ भी होता है। कई बार विद्यार्थी विद्यार्थी भी नकारात्मक अभिवृत्ति अपने अंदर डेवलप कर लेते हैं किसी खास शिक्षक के प्रति, ठीक है। तो अब देखते हैं अभिवृत्ति का जो चौथा प्रकार है वह है सकारात्मक अभिवृत्ति, यानी कि पॉजिटिव Attitude. जब किसी व्यक्ति, विचार या घटना या संस्था आदि की उपस्थिति हमें सुखद लगती है जब उसके प्रति हमारी अनुकूल प्रतिक्रिया होती है तथा जब हम उसके पक्ष में बोलते हैं तब हमारी सकारात्मक अभिवृत्ति होती है। अर्थात जब हम किसी वस्तु, व्यक्ति, संस्था, विचार, धर्म, प्रक्रिया के प्रति विश्वास रखते हैं, उसे पसंद करते हैं, स्वीकार करते हैं, उसके प्रति आकर्षित होते हैं तथा उसके अनुकूल अपने को समायोजित करने की चेष्टा करते हैं, वह हमारी सकारात्मक अभिवृत्ति कहलाती है। तो यहाँ पर देखिए, जैसे नकारात्मक अभिवृत्ति थी उसका ठीक उलट है सकारात्मक अभिवृत्ति। जब हम किसी व्यक्ति को बहुत ही अच्छा मानते हैं, किसी विचार या किसी थॉट को प्रेरित हो जाते हैं, अपने जीवन में ढालने की कोशिश करते हैं, या किसी घटना या किसी संस्था आदि की उपस्थिति हमें सुखद लगती है। अब यहाँ पर संस्थाओं से संबंध हो सकता है, जैसे डब्ल्यू एच ओ हो सकता है या सी बी आई हो सकता है, रॉ हो सकता है। तो बहुत सारी संस्थाएं हैं जो भी आपको अच्छी लगती है, जिनके काम आपको अच्छे लगते हैं। जब भी, भी आप इनके बारे में पढ़ते हैं तो आपको एक पॉजिटिव सा फीलिंग होने लगता है। तो ये व्यक्ति भी हो सकता है, विचार भी हो सकता है, कोई घटना हो सकती है, कोई संस्था भी हो सकती है, जिनकी उपस्थिति हमें सुखद लगती है, यानी कि जिनका जब भी जिक्र होता है तो हमें अच्छा फील होता है। जब उसके प्रति हमारी अनुकूल प्रतिक्रिया होती है तथा हम उसके पक्ष में बोलते भी हैं, तब हमारी सकारात्मक अभिवृत्ति होती है। अर्थात जब हम किसी वस्तु, व्यक्ति, संस्था, विचार, धर्म, प्रक्रिया के प्रति विश्वास रखते हैं, उसे पसंद करते हैं, स्वीकार करते हैं, उसके प्रति आकर्षित होते हैं, तो उससे हमारा जो है एक सकारात्मक अभिवृत्ति का प्रदर्शन होता है। और ये बार-बार आपके जीवन में होगा, सकारात्मक भी होगा, नकारात्मक भी होगा। कई बार क्या होता है कि क्लासरूम के अंदर जब ऐसे सारे प्रसंग चलते हैं, कोई बच्चा किसी के बारे में बताना शुरू कर देता है या किसी घटना के बारे में बताना शुरू कर देता है, तो आपको बहुत ही अच्छा लगने लगता है कि हाँ ये बच्चा बहुत ही अच्छा है, पढ़ने में अच्छा है। आपको वो जो एग्जाम्पल दे रहा है तो उससे भी आप सहमत हो रहे हैं। तो यहाँ पर आपके सकारात्मक अभिवृत्ति का प्रदर्शन हो रहा है, तो ये सकारात्मक अभिवृत्ति कहलाती है। तो उस अभिवृत्ति के हमने मुख्यतः चार प्रकार देखे थे। नेक्स्ट देखते हैं अभिवृत्ति की विशेषताएं। अब जो अभिवृत्ति है यानी कि Attitude है, उसकी विशेषताएं क्या है, उसके फीचर्स क्या होते हैं। तो देखो यहाँ पर बहुत सारे फीचर्स हैं, हम जो मेन फीचर्स हैं उनके बारे में बात करेंगे, जो मेन विशेषताएं हैं उनसे संबंधित हम बात करते हैं। तो जो पहला, पहली विशेषता है, अभिवृत्ति भावनाओं की गहराई का स्वरूप है। अब अभिवृत्ति भावनाओं की गहराई का स्वरूप कैसा है, यानी कि यहाँ पर फिर से वही फीलिंग्स की बात आ जाती है कि जिसके प्रति आप पॉजिटिव रहते हैं तो आपकी अभिवृत्ति सकारात्मक होगी, जिसके प्रति आप नेगेटिव रहेंगे तो आपकी अभिवृत्ति नकारात्मक होगी। ठीक है, तो ये आपकी भावनाओं की गहराई का ही स्वरूप है। आपकी भावनाएं जिसके साथ में जितनी जुड़ी होंगी, आपकी Attitude उस, उतना ही अच्छा उसके साथ में बनता है। अभिवृत्ति के सामाजिक तथा मानसिक दोनों ही पक्ष होते हैं।
अब यहाँ पर जो Attitude है उसका सोशोलॉजिकल और मेंटल, ये दो एस्पेक्ट होते हैं उसके। सामाजिक रूप से भी आपकी अभिवृत्ति झलकती है और मानसिक रूप से भी आपकी अभिवृत्ति झलकती है। तो दो इसके पक्ष होते हैं अभिवृत्ति के। अभिवृत्ति जन्मजात नहीं होती। अब देखिए यहाँ पे सबसे मेन पॉइंट है कि हमारा Attitude जो है वो बाय बर्थ नहीं होता। क्यों नहीं होता बाय बर्थ? क्योंकि जब बच्चा जन्म लेता है तो जब वो एक होश संभालता है, जब उसको ये चीज़ें समझ में आती हैं कि परिवार क्या है, समाज क्या है, और जब परिवार और समाज के बीच में जब वो बच्चा जाता है और उस व्यवहार से वो प्रभावित होता है, तभी उसकी स्पेसिफिक Attitude भी बनेगा, जनरल Attitude भी बनेगा, पॉजिटिव Attitude भी बनेगा, नेगेटिव Attitude भी बनेगा। तो अभिवृत्ति जो है जन्मजात नहीं होती है, ठीक है। वो बोलते हैं ना जिसको कि हालातों के द्वारा बनती है ये चीज़ें। आपकी सर्कमस्टांसेस कैसे हैं, आपकी परिस्थितियां कैसी हैं आपके चारों तरफ की, उसी के हिसाब से आपका Attitude बनता है। अगर फ़र्ज़ कीजिए कि यहाँ पर अगर मैं आपको भारत और पाकिस्तान का उदाहरण देता हूँ, जो भारत में जन्मे बच्चे होते हैं या पाकिस्तान में जन्मे बच्चे होते हैं, वो किताबों में पढ़ते हैं कि हमारा जो नेटिव कंट्री है वो हमारी एनिमी है, यानी कि हमारा दुश्मन है, तो हमारा Attitude उसके प्रति वैसे ही बनेगा, ठीक है। और अगर हम उसी बच्चे को ये समझाएं कि भाई देखो बहुत सारे देश हैं जो हमारे दोस्त हैं, ठीक है, तो उसका Attitude भी वैसा ही बनेगा। तो ये एक कॉमन सा एग्जाम्पल मैं आपको बता रहा हूँ। तो ये जन्मजात नहीं होती है, Attitude हमारा जन्मजात नहीं होता, ये सारा का सारा परिस्थितियों, भावनाओं, ठीक है, इन पे डिपेंड करता है, हमारे सामाजिक और मानसिक दशाओं पर डिपेंड करता है। अभिव्यक्ति अभिवृत्ति व्यक्ति के व्यवहार का प्रतिबिंब होती है। यहाँ पर देखिए, इस बात से तो आप सहमत होंगे कि अभिवृत्ति जो है व्यक्ति के व्यवहार का प्रतिबिंब होता है, क्योंकि Attitude से हमें पता चलता है कि कौन हमें कितना चाहता है, कौन कितना हमसे दूर जाना चाहता है। तो ये अभिवृत्ति जो आपके व्यवहार यानी कि आपके बिहेवियर से पता चलता है, ठीक है, तो ये आपका प्रतिबिंब होता है। अभिवृत्ति सदैव परिवर्तनशील होती है। Attitude हमेशा एक जैसा नहीं होता, Attitude हमेशा परिवर्तनशील होता है। परिवर्तनशील कैसे हो सकता है? फर्ज कीजिए कि आपका दोस्त है या कोई टीचर है, वो आपको बिल्कुल पसंद नहीं आता पहली नज़र में, लेकिन धीरे धीरे जब आप उसके साथ बातचीत करते हैं, उसके साथ रहते हैं, तो आपके अनुभव परिवर्तन होते हैं। आपके अनुभवों में परिवर्तन होना लाजमी भी है। आप उन अनुभव जब आपके परिवर्तन होंगे, आपके जो विचार हैं, आपके जो पूर्वाग्रह हैं, वो जब आपके ख़त्म हो जाएंगे कि भाई मैं इसके बारे में तो ये सोचता था पर ये तो वैसा है नहीं, तो आपके जो Attitude है, जो आपका Attitude है वो परिवर्तन होना ही होगा। उसमें परिवर्तन आपका हमेशा, जो आपकी अभिवृत्ति है वो हमेशा परिवर्तनशील रहेगी, ठीक है। हो सकता है कि जो आपका पॉजिटिव Attitude है वो आगे चल के नेगेटिव बन सकता है, नेगेटिव पॉजिटिव में कन्वर्ट हो सकता है, तो ये परिवर्तन हमेशा चलता रहता है। नेक्स्ट देखते हैं इसकी विशेषताएं। अभिवृत्ति किसी व्यक्ति, घटना, विचार या वस्तु के प्रति अनुकूल अथवा प्रतिकूल भावना का प्रदर्शन करती है।
जो हमारा Attitude होता है, जो हमारा व्यवहार भी कह सकते हैं आपको, या मनोवृत्ति भी कह सकते हैं, किसी व्यक्ति, घटना या विचार या वस्तु के प्रति अनुकूल या प्रतिकूल भावना का प्रदर्शन करती है। तो जैसा मैंने कहा था कि ये आपके व्यवहार का प्रतिबिंब है। तो यहाँ पर आप किसी व्यक्ति के साथ कैसा व्यवहार करते हैं, किसी घटना को सुनकर आप कैसा व्यवहार करते हैं, किसी विचार को सुनकर आप कैसा व्यवहार करते हैं, किसी वस्तु को खोने या पाने पर आप कैसा व्यवहार करते हैं, तो ये आपकी अनुकूल और प्रतिकूल भावना का प्रदर्शन करता है Attitude. तो हमेशा Attitude आपको अपना ऐसा रखना चाहिए कि लोगों को पता ना चले कि आपका Attitude है कैसा। देखिए, पॉजिटिव Attitude तो हमेशा आपको पॉजिटिव Attitude तो लोगों को पता चलता है, नेगेटिव Attitude भी लोगों को पता चलता है, और जिससे लोगों को ये पता चल जाता है कि आप किस मनोदशा के व्यक्ति हैं। तो अपना बहुत सारे जो मनोवैज्ञानिक है वो बोलता है कि अपना Attitude छुपा के रखिए, आप ये ना शो होने दीजिए, ये ना जाहिर होने दीजिए, इसको ना प्रदर्शन कीजिए कि आपका Attitude कैसा है। ठीक है, अब देखते हैं अन्य विशेषताएं क्या है इसकी। यह अनुभवों के आधार पर अर्जित होती हैं तथा वस्तुओं, मूल्यों एवं व्यक्तियों के संबंध में सीखी जाती हैं। अब यहाँ पर हम बार-बार कह रहे हैं कि जो Attitude है वो हमारे अनुभवों के आधार पर ही बनाए बनते हैं, अर्जित होते हैं, यानी कि अर्न होते हैं, तथा वस्तुओं, मूल्यों एवं व्यक्तियों के संबंध में सीखी जाती है। जो हमारे जितने भी अनुभव होते हैं उसी के आधार पर हम किसी वस्तु या किसी व्यक्ति के आधार के प्रति अपने Attitude का निर्माण करते हैं। अगला है, अभिवृत्ति का संबंध व्यक्तित्व के विभिन्न पक्षों, बुद्धि, मानसिक प्रतिभा एवं विचारों से होता है। देखिए, अभिवृत्ति का संबंध जो है व्यक्तित्व के विभिन्न पक्षों से होता है, जिसमें बुद्धि, मानसिक प्रतिभा एवं विचार होते हैं। तो आपका जब भी Attitude का निर्माण होगा, इसमें तीन पक्ष मेन होंगे, आपकी बुद्धि, आपका मानसिक प्रतिभा और विचार। इनसे ही मिलकर आपकी Attitude का निर्माण होता है। अब देखते हैं अभिवृत्ति की प्रकृति, यानी कि अभिवृत्ति की प्रकृति कैसी होती है। अभिवृत्ति की प्रकृति तीन प्रकार की होती है, पहला धनात्मक, दूसरा ऋणात्मक और तीसरा शून्य। धनात्मक, इसमें किसी भी संबंधित व्यक्ति, घटना समूह के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण ही धनात्मक प्रवृत्ति की अभिवृत्ति है। जैसे कि हम पहले भी बोल रहे थे कि धनात्मक जो Attitude है हमारा, पॉजिटिव Attitude है, उसमें हम सकारात्मक दृष्टिकोण रखते हैं। इतना आपको जानना होगा कि जहाँ पे धनात्मक है यहाँ पे सकारात्मक दृष्टिकोण की बात होगी। दूसरा है ऋणात्मक, इसमें व्यक्ति, समूह या घटना के प्रति ऋणात्मक दृष्टिकोण पाया जाता है। यह ऋणात्मक दृष्टिकोण ऋणात्मक प्रवृत्ति की अभिवृत्ति है, यानी कि यहाँ पर नेगेटिव Attitude का निर्माण होगा जब आप उसके प्रति ऋणात्मक दृष्टिकोण रखते होंगे। तीसरा है शून्य, यह अभिवृत्ति न तो सकारात्मक होती है न ही नकारात्मक होती है। किसी व्यक्ति, समूह या घटना के प्रति किसी भी प्रकार की कोई मनोवृत्ति न होना शून्य अभिवृत्ति कहलाता है। यानी कि कोई ऐसी घटना जिसमें आप ना पॉजिटिव Attitude दिखा रहे हो ना नेगेटिव Attitude दिखा रहे हो, आप बिल्कुल शून्य हो गए हो, आप कोई Attitude ही नहीं दिखा रहे, आप बिल्कुल इस किसी भी घटना विशेष व्यक्ति के प्रति कुछ भी नहीं बोलते हो, कोई प्रतिक्रिया नहीं जाहिर करते हो, तो यह शून्य प्रकृति की अभिवृत्ति कहलाती है। अब यहाँ पर देखते हैं हम अभिवृत्ति से संबंधित कुछ प्रश्न हैं। इन प्रश्नों के द्वारा आप Pedagogy के माध्यम से, यानी कि Pedagogy में अभिवृत्ति की क्या महत्ता है उसको समझ पाएंगे। तो देखिए हमारा पहला प्रश्न है, उचित शिक्षा सर्वाधिक सहायक है। उचित शिक्षा सर्वाधिक सहायक है। विकल्प देखिए, विकल्प ए व्यक्ति को आत्मनिर्भर बनाने में, बी व्यक्ति के अर्थोपार्जन में, सी व्यक्ति को विद्वान बनाने में, डी व्यक्ति की प्रतिष्ठा बढ़ाने में। तो यहाँ पर उचित शिक्षा सर्वाधिक सहायक होती है व्यक्ति को आत्मनिर्भर बनाने में। यहाँ पर आपको अर्थोपार्जन, विद्वान और प्रतिष्ठा तीन जो विकल्प दिए हुए हैं, आपको लगेगा कि यहाँ पर अगर विद्वान होगा तो वो अर्थोपार्जन कर लेगा, उसकी प्रतिष्ठा खुद ब खुद बढ़ जाएगी, है ना, और वो आत्मनिर्भर भी बन जाएगा। लेकिन उचित शिक्षा जो होती है वो सबसे जो उसका पहला पॉइंट होता है वो होता है सेल्फ डिपेंडेंट बनवाना, यानी कि इसका जो सही उत्तर हो जाएगा व्यक्ति को आत्मनिर्भर बनाने में सहायक होती है, होती है उचित शिक्षा। तो विकल्प ए सही हो जाएगा। प्रश्न दो है, एक छात्र गृह कार्य करके नहीं लाता है, आप क्या करेंगे? तो यहाँ पर विकल्प देखिए, पहला विकल्प है आप यह जानकारी प्राप्त करेंगे कि क्या वह मंदबुद्धि का बालक है, उसको पढ़ाई के लिए और समय देंगे। बी आप उसे दंडित करेंगे। सी अन्य छात्रों के मध्य उसकी निंदा करेंगे, या डी उसे परीक्षा में फेल कर देंगे। यहाँ पे परीक्षा थोड़ा गलत लिखा हुआ है, आप इसको सही कर लेंगे, परीक्षा में फेल कर देंगे। तो यहाँ पर आप देखिए कि जो छात्र गृह कार्य करके नहीं लाता है तो आप क्या करेंगे उसके साथ में, तो उसका सही जो उत्तर है वह है आप यह जानकारी प्राप्त करेंगे कि क्या वह मंद बुद्धि का बालक है, उसको पढ़ाई के लिए और समय देंगे। यहाँ पर देखिए उपचारात्मक शिक्षा की बात हो रही है कि आप उसको रेमेडियल जो एजुकेशन देंगे तो आपने सबसे पहले ये पता करना है कि वो मंदबुद्धि का बालक तो नहीं है, और अगर है या कोई इसके साथ में कोई प्रॉब्लम है तो उसको पढ़ाई के लिए और समय देंगे, उसे दंडित नहीं करेंगे, ना ही अन्य छात्रों के मध्य उसकी निंदा करेंगे, ना ही उसको परीक्षा में फेल करेंगे। तो विकल्प यहाँ पर ए सही हो जाएगा। प्रश्न तीन है हमारा, बाल केंद्रित शिक्षा से क्या अभिप्राय है, यानी कि चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन से आप क्या समझते हैं। तो यहाँ पर विकल्प देखिए, शिक्षक को बालक के स्तर तक आना होगा, बी ज्ञान को लघु पदों में बांटकर जिसे बालक सरलता से सीख सकता है, या सी पाठ के कठिन बिंदुओं को आ, को हटा देंगे, या डी अध्ययन करते हुए बालक कैसे पढ़ेगा तथा सीखने की परिस्थितियां उत्पन्न करना। तो यहाँ पर बाल केंद्रित शिक्षा का जो अभिप्राय होता है वो उसका जो अभिप्राय है वह यह है कि अध्ययन करते हुए बालक कैसे पढ़ेगा तथा सीखने की परिस्थितियां उत्पन्न करना। तो विकल्प डी सही हो जाता है। प्रश्न संख्या चार है, अब तक आपने जो शिक्षा प्राप्त की है वह विकल्प ए केवल समय बिताने वाली रही, बी उपयोगी एवं मूल्यवान रही, सी केवल भौतिकवादिता को बढ़ावा देने वाली रही, या डी नैतिकता से शून्य रही है। ठीक है, तो यहाँ पर जो अब तक आपने शिक्षा प्राप्त की है उसका जो सबसे सही उत्तर है उपयोगी एवं मूल्यवान रही है। जब आपके लिए उपयोगी है तभी आप भौतिकवादिता को भी प्राप्त कर सकते हैं और नैतिकता से शून्य कोई भी शिक्षा आपने अब तक नहीं ली है। तो विकल्प बी सही हो जाएगा, उपयोगी एवं मूल्यवान रही है आपके लिए अब तक जो आपने शिक्षा ली है, विकल्प बी। प्रश्न पाँच है, आप अपने छात्रों की प्रगति कैसे जानेंगे? यानी कि आप अपने जो स्टूडेंट है उनकी प्रोग्रेस कैसे जानेंगे? विकल्प ए है छात्रों की परीक्षा लेकर, विकल्प बी शिक्षकों को शिक्षकों की सहायता लेकर, सी संचयी अभिलेख रखकर, डी छात्रों से अन्य छात्रों की प्रगति के बारे में पूछकर। छात्रों की परीक्षा लेकर, इसमें आपको किसी अन्य शिक्षक की सहायता भी नहीं लेनी, ना ही आपका कोई उसको संचय अभिलेख रख करके उसका वो एवोल्यूशन करना है, और अन्य छात्रों से भी नहीं पूछना है, क्योंकि अन्य छात्रों से पूछेंगे तो हो सकता है कि वो अगर उसका दोस्त होगा तो वो अच्छी बातें करेगा, और अगर उसकी उसके साथ नहीं बनती है तो वो नेगेटिव बातें करेगा। यहाँ पे भी Attitude आ जाएगा बच्चों का बच्चों के प्रति। ठीक है, तो यहाँ पर होती है छात्रों की परीक्षा लेकर, और जब आप छात्रों की परीक्षा लेंगे तो विषयवार आपको छात्रों की प्रगति का पता लगेगा कि भाई ये मैथ्स में अच्छा है या हिंदी में अच्छा है या विज्ञान में अच्छा है या अन्य सब्जेक्ट में अच्छा है। तो छात्रों की परीक्षा लेकर ही आप अपने छात्रों की प्रगति को जान सकते हैं सही ढंग से। तो विकल्प ए सही उत्तर हो जाएगा। छठा प्रश्न है, शिक्षा क्या है? विकल्प है शिक्षा एक पुस्तक है, विकल्प बी शिक्षा एक व्यवसाय है, विकल्प सी शिक्षा ज्ञान व अनुभव है, डी शिक्षा वह है जो केवल शिक्षकों से मिलती है। तो शिक्षा क्या है, एजुकेशन क्या है, इसका जो सही उत्तर है वह है शिक्षा ज्ञान और अनुभव है। ना ही वह पुस्तक है, ना ही वह व्यवसाय है, और ना ही वह है जो जो केवल शिक्षकों से मिलती है। तो उसका जो उत्तर है शिक्षा ज्ञान व अनुभव है, विकल्प सी सही हो जाता है। सातवां प्रश्न है, सभी छात्र गृह कार्य में रुचि ले सकें इसके लिए आवश्यक है कि गृह कार्य, विकल्प देखिए, विकल्प ए पुस्तक के बाहर से हो, बी गृह कार्य एक ही स्तर का हो, सी केवल पुस्तक के अंदर से हो, डी छात्रों की योग्यता के अनुसार हो। यहाँ पर जो विकल्प डी है छात्रों की योग्यता के अनुसार होना चाहिए।
जो आपका होमवर्क है, अगर आपके छात्रों की योग्यता के अनुसार अगर आप देते हो तो आपके जो छात्र हैं वो गृह कार्य में रुचि ले पाएंगे। तो विकल्प इसका डी सही हो जाता है। तो इसी तरीके से आपको परीक्षाओं में इस कई ऐसी कंडीशन दी जाएंगी जहां पर आपको लग रहा होगा कि ये कंडीशन भी सही है, ये कंडीशन भी सही है, आपको सारे के चारों के चारों विकल्प बिल्कुल सही लगने लगेंगे। लेकिन Pedagogy में यानी कि शिक्षण मनोविज्ञान में यही देखा जाता है कि सबसे उत्तम जो उत्तर होगा या सबसे जो उत्तम परिस्थिति है आपको उसको ढूंढना है। अगर आप इसमें दक्ष हैं परिस्थितियों को समझने में तो आप Pedagogy के आंसर दे पाएंगे सही तरीके से। ठीक है, तो इस तरीके से आपको कंडीशन वाले सवाल परीक्षा में पूछे जाते हैं, तो आपने वहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है। अगला प्रश्न देखते हैं, शिक्षा के मानदंड को ऊंचा उठाने के लिए निम्नलिखित में से क्या आवश्यक है? विकल्प देखिए, शिक्षकों का उच्च वेतन हो, विकल्प बी छात्रों का सतत मूल्यांकन होना चाहिए, सी पाठ्यक्रम में संशोधन होना चाहिए, पाठ्य पुस्तकों का सतत मूल्यांकन होना चाहिए। तो उसका जो सबसे सही उत्तर है वह है पाठ्यक्रम में संशोधन करके। क्यों पाठ्यक्रम में संशोधन होगा? तो जब पाठ्यक्रम में संशोधन होता है तो पाठ्यक्रम चलता है आपके समय के हिसाब से, यानी कि आप हो सकता है कि आप ऐसा पाठ्यक्रम पढ़ रहे हो जिसके अंदर जो भी पाठ्य वस्तु है वो अब सम, समसामयिक रूप से सहायक नहीं है शिक्षा के क्षेत्र में मानदंड को ऊंचा उठाने में, या बच्चे के मानसिक विकास के अनुरूप वो पाठ्यक्रम नहीं है। तो आपने देखा होगा कि जब भी पाठ्यक्रम में बदलाव होता है तो पुरानी चीज़ें छोड़ दी जाती हैं और नए इनोवेशन जो हो रहे होते हैं, नए टॉपिक्स जो आ रहे होते हैं शैक्षिक शिक्षा के क्षेत्र में, उनको शामिल किया जाता है। ठीक है, तो इस प्रकार से पाठ्यक्रम में संशोधन होना चाहिए, शिक्षा के मानदंड तभी ऊंचे उठेंगे। अगर आप पाठ्य पुस्तकों का सतत मूल्यांकन कर रहे हैं, पाठ्य पुस्तकों का सतत मूल्यांकन से भी आप शिक्षा के मानदंड को ऊंचा नहीं उठा सकते हैं, क्योंकि पाठ्य पुस्तकें तो वही रहेंगी। जो पाठ्यक्रम है उसके अंदर का सबसे मेन है पाठ्य पुस्तकों का पाठ्यक्रम। तो पाठ्यक्रम अगर अप टू डेट रहेगा, ठीक है, समय के साथ साथ अगर पाठ्यक्रम को अपडेट करते रहेंगे तो शिक्षा के मानदंड ऊंचा उठ उठते रहेंगे। ठीक है, तो विकल्प यहाँ पर सी सही हो जाएगा। प्रश्न संख्या नौ है, आपकी कक्षा में कुछ छात्र बहुत ज़्यादा प्रश्न पूछते हैं, आप उनके साथ कैसा व्यवहार करेंगे? तो यहाँ पर फिर से कंडीशन आ गई। विकल्प ए है आप उनको डांटेंगे, विकल्प बी आप उनके प्रति उदासीन रहेंगे, विकल्प सी आप उनको शांत रहने को कहेंगे, या विकल्प डी आप उनके प्रश्नों को ध्यान से सुनकर उनके प्रश्नों के जवाब देंगे। ऊपर की तीन कंडीशन है, ये कंडीशन बिल्कुल नेगेटिव कंडीशन है, इनको आपको फॉलो नहीं करना है। जो है डी ऑप्शन, आप उनके प्रश्नों को ध्यान से सुनकर उनके प्रश्नों के जवाब देंगे, तभी आप उनके साथ एक पॉजिटिव Attitude का निर्माण करेंगे, ठीक है। जब आप उनके प्रश्नों को ध्यान से सुनेंगे, उनके प्रश्नों के उत्तर देंगे, उनके जवाब देंगे, तो बच्चों की जो क्वेरी है, उनकी जिज्ञासा है, वो भी शांत हो जाएगी, उनको कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा, उनके जो नॉलेज है उसमें इजाफा होगा, उनकी जानकारी भी बढ़ेगी, ठीक है। तो विकल्प डी यहाँ पर सही हो जाएगा। दसवां प्रश्न है, शिक्षण क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर विकल्प है कौशल, कला, तपस्या या क्रिया मात्र। तो जो हमारा शिक्षण होता है ये होता है कौशल, यानी कि स्किल है। शिक्षण क्या है? स्किल है। तो विकल्प ए सही हो जाता है। प्रश्न ग्यारह है, शिक्षकों के चयन में किसे वरीयता दी जानी चाहिए? यहाँ पर शिक्षकों के चयन की बात हो रही है, तो ये कंडीशन है आपके सामने कि शिक्षकों के चयन में किसे वरीयता दी जानी चाहिए। तो विकल्प है, विकल्प ए महिला अभ्यर्थियों को वरीयता दी जानी चाहिए, विकल्प बी पिछड़े वर्ग के अभ्यर्थियों को वरीयता दी जानी चाहिए, सी सिफारसी अभ्यर्थियों को वरीयता दी जानी चाहिए, या डी योग्य एवं चरित्रवान अभ्यर्थियों को वरीयता। तो इसका जो सबसे जो सही उत्तर है वह योग्य एवं चरित्रवान अभ्यर्थियों का। अब यहाँ पर देखिए, योग्य एवं चरित्रवान अभ्यर्थियों का शिक्षण के चयन में वरीयता दी जानी चाहिए। जहां पर देखिए दो शब्द हैं, योग्य एवं चरित्रवान। अब योग्य और चरित्रवान महिला अभ्यर्थी भी हो सकती है, ठीक है। यहाँ पर योग्य एवं चरित्रवान अभ्यर्थी महिला भी हो सकती है, योग्य एवं चरित्रवान अभ्यर्थी पिछड़ा वर्ग से भी हो सकता है, ठीक है। तो महिला और पिछड़ा वर्ग का अभ्यर्थी डी में भी शामिल हो जा रहा है, योग्य और चरित्रवान अभ्यर्थी में आ जाएगा। लेकिन जो सिफारसी अभ्यर्थी है, जो सिफारिश लेके आ रहा है आपके पास, कहीं से अपनी अप्रोच लगा के आ रहा है, वो योग्य नहीं है। अगर योग्य होता तो ऑलरेडी वो सिफारिश नहीं लाता, और अगर वो चरित्रवान है तो फिर वो सिफारिश नहीं लाता, ठीक है। तो जो सिफारसी है उसके अंदर ना तो योग्यता होगी और ना ही वो चरित्रवान होगा, ठीक है। तो यहाँ पर विकल्प डी सही हो जाएगा, योग्य एवं चरित्रवान अभ्यर्थियों को वरीयता देंगे। उसी योग्य एवं चरित्रवान अभ्यर्थियों के अंदर महिला और पिछड़े वर्ग के लोग भी आ सकते हैं, ठीक है। तो विकल्प डी सही हो जाएगा। अब बात करते हैं प्रश्न संख्या बारह की। प्रश्न बारह है, शिक्षकों को समय-समय पर प्रशिक्षण क्यों दिया जाता है? आपने देखा होगा कि टाइम टू टाइम जो टीचर्स हैं उनको डाइट या एस सी आर टी या सी सी आर टी या एन सी आर टी के तहत उनको टाइम टाइम पर प्रशिक्षण भी दिया जाता है, ट्रेनिंग दी जाती है उनको। तो ये क्यों दी जाती है? तो विकल्प है ए विकल्प, शिक्षकों के बौद्धिक विकास के लिए, समय के साथ साथ वह बीएड की शिक्षा को भूल जाता है, सी, नए अनुसंधानों व शिक्षा में होने वाले नवाचारों से अद्यतन होने के लिए, या डी, उपरोक्त सभी। ठीक है, तो यहाँ पर शिक्षकों को समय समय पर प्रशिक्षण क्यों दिया जाता है, इसका सबसे जो सही उत्तर है वो है विकल्प सी, नए अनुसंधानों और शिक्षा में होने वाले नवाचारों से अद्यतन होने के लिए होता है। अब ये नए अनुसंधान और नवाचार क्या होते हैं? बहुत सारे जो Pedagogy में कई सारे क्रांतिकारी बदलाव हो रहे हैं, नई नई टेक्निक्स आ रही हैं, नई नई रेमेडियल्स एजुकेशन के क्षेत्र में आ रही हैं। तो इन अनुसंधानों और जो शिक्षा में होने वाले नवाचार हैं, यानी कि इनोवेशन है कि भाई आप ये वाली टीचिंग, ये वाली टेक्निक से टीचिंग करेंगे तो आपकी जो टीचिंग लर्निंग Attitude है उसमें पॉजिटिव ग्रोथ होगी। इसके लिए इनसे आप अपडेट हो सकें कि भाई पूरे विश्व में शिक्षा के क्षेत्र में क्या-क्या अनुसंधान हो रहे हैं, क्या-क्या इनोवेशन हो रहे हैं, इससे आप अप टू डेट रहें। इसलिए आपको शिक्षकों को समय-समय पर प्रशिक्षण दिया जाता है। ये प्रशिक्षण जो है वो आपको जब आप शिक्षण कर रहे होते हैं उस समय आपको विभागीय रूप से दिए जाते हैं। अब काफ़ी सारे एनजीओ भी आ गए इस क्षेत्र में जो स्कूलों में टीचर्स के लिए ट्रेनिंग प्रोग्राम निकालते हैं। अभी आपने देखा होगा दीक्षा के जरिए भी, दीक्षा जो एक ऐप है, पोर्टल है, दीक्षा पोर्टल, उसके ज़रिए भी शिक्षकों को समय-समय पर ट्रेनिंग दी जाती है। और ऐसे बहुत सारे प्रोग्राम चल रहे हैं सरकार के द्वारा जिसमें कि टीचिंग किस तरीके से सुधारी जाए, उसमें क्या-क्या अपडेशन होने चाहिए, शिक्षकों को मालूम होने चाहिए, उसके लिए इनको समय-समय पर प्रशिक्षण दिया जा रहा है। और न्यू एजुकेशन पॉलिसी में इस बात पर सबसे ज़्यादा ध्यान दिया गया है कि टीचर्स को अप टू डेट रखा जाए। टीचर्स को जितने भी इनोवेशन हो रहे हैं या जितने भी रिसर्च वर्क चल रहा है, इनसे उनको अप टू डेट रखा जाए, इसके लिए बहुत ज़्यादा फोकस है। तो विकल्प सी यहाँ पर सही हो जाता है। तो ये था Tulika Darshan चैनल का जो आज का हमारा Pedagogy का जो पहला एपिसोड था, शिक्षकों में छात्रों के प्रति अभिवृत्ति। तो आपने इसमें समझा होगा कि Attitude क्या है, अभिवृत्ति, अभिवृत्ति किसे कहा जाता है, अभिवृत्ति के प्रकार, अभिवृत्ति की परिभाषाएं, अभिवृत्ति की विशेषताएं आपने आज के टॉपिक में समझ ली होंगी। और कुछ आपने प्रश्नों को भी समझा होगा जिसमें शिक्षा की अभिवृत्ति से संबंधित करके प्रश्न पूछे गए थे और इसी तरीके से आपको कंडीशन बना करके प्रश्न पूछे जाते हैं परीक्षाओं में। तो ये तुम्हारा पहला एपिसोड था Pedagogy से संबंधित। आपको आज का एपिसोड कैसा लगा तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब कीजिएगा और नोटिफिकेशन को हमेशा ऑन रखिएगा ताकि आपको जब भी वीडियो अपलोड किया जाए तो आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए और आप वीडियो को देख करके अपना ज्ञानार्जन कर सकें। तब तक आप हमारे चैनल के जो पुराने वीडियो हैं उनको भी आप देख सकते हैं। वहाँ पर भी आपको एलटी प्रवक्ता के जितने भी पुराने पेपर हुए हैं वो सॉल्व करे हुए हैं, आप वहाँ से भी प्रश्नों को जान सकते हैं कि किस प्रकार प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आज के लिए इतना ही, दीजिए मुझे इजाज़त, नमस्कार।